नमस्ते, मैं हूं ravindra gautam और आप देख रहे हैं Bluntly Speaking और हम चर्चा करने जा रहे हैं शेयर बाजार पे नेक्स्ट वीक का विश्लेषण एनालिसिस की भाई क्या होगा सोमवार से लेकर शुक्रवार तक का शेयर बाजार। पिछले दो सप्ताह में अगर हमने देखा तो सुभाष जी जो भी लेवल दे रहे थे तो उसका जो लोवेस्ट पॉइंट देते थे उससे डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट मार्केट एक बार को नीचे जाता था लेकिन ऊपर आ जाता था। लेकिन पिछले सप्ताह अगर हम बात करें तो सुभाष जी ने जो निफ्टी का लेवल दिया था चौबीस हजार का लोवेस्ट, उससे तकरीबन 500 पॉइंट मार्केट नीचे टूटा, यानी कि जो निफ्टी ने लोवेस्ट बनाया तेईस हजार चार सौ छियासी का बनाया और जो हाई बनाया चौबीस हजार तीन सौ सैंतीस का बनाया और जो थर्सडे को क्लोज हुआ निफ्टी वो हुआ तेईस हजार पांच सौ बत्तीस के ऊपर। bank nifty की बात कर लें तो उनचास हजार नौ सौ चार का लास्ट वीक में लोवेस्ट बनाया और बावन हजार एक सौ अठहत्तर का हाई बनाया और थर्सडे को क्लोज हुआ पचास हजार एक सौ अस्सी के ऊपर। अब ये जो लगातार पिछले दो सप्ताहों से हम बाजार को गिरता हुआ देख रहे हैं, इसके पीछे कारण क्या है, कौन है इसके पीछे? एफ आई आईज की सेलिंग है जो लगातार होती आ रही है, या डॉलर का मजबूत होना है, या गोल्ड है, या फिर इन्फ्लेशन है? और क्या आने वाले सप्ताह में हमें और अभी मंदी देखने को मिलेगी या यहां से बाजार रिवर्स होने की कोशिश कर सकता है? बाजार क्या ऐसे कोई संकेत दे रहा है कि मजबूती आ रही है या अभी गिरावट और बरकरार रहेगी? इसी विषय पे हम सुभाष जी के सुभाष जी से चर्चा करेंगे। सुभाष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद रविंद्र जी, सभी व्यूवर्स को भी बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे फॉलो करते हैं।
जी। जी, तो सुभाष जी, ये जो लगातार बाजार गिर रहा है, भाई एफ आई आईज की सेलिंग की हमने लास्ट टाइम बात करी है, आपने बताया कि भाई एफ आई आईज लगातार बेच रहे हैं और अभी तक बेचते आ रहे हैं, तो एक तो वो कारण निकल के आया, इधर डॉलर भी मजबूत हुआ जब से ये ट्रंप इलेक्शन जीत गए, चुनाव जीत गए। तो अभी जो आपको लग रहा है कि जो नेक्स्ट वीक से बाजार का क्या असर रहने वाला है और असल में इस महंगा गिरते बाजार के पीछे, भारतीय गिरते बाजार के पीछे घरेलू कुछ इंडिकेटर्स हैं या ग्लोबल क्यूज की वजह से मार्केट गिर रहा है?
अ, रविंदर जी देखिए, जब बाजार गिरता है तो कोई भी आदमी ये प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि बिहेवियर क्या होगा। बहुत सारे प्लेयर होते हैं, एफपीआई एक प्लेयर है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन दूसरा प्लेयर है, इंडिविजुअल इन्वेस्टर तीसरा प्लेयर है और बहुत सारे प्लेयर इसके अंदर होते हैं।
जी।
तो मार्केट में जैसे मैंने लास्ट टाइम कहा था कि भी चौबीस हज़ार से नीचे नहीं आना चाहिए, तेईस हज़ार आठ सौ तक शायद मैंने बोला था, लेकिन आपने कहा कि तेईस हज़ार आठ सौ से नीचे, हाँ, तेईस हज़ार आठ सौ से भी नीचे आए तो कहाँ तक आ सकता है?
हाँ जी, हाँ जी, दो सौ पॉइंट और नीचे आ सकता
तो मैंने कहा तेईस हज़ार पाँच सौ से नीचे नहीं जाना चाहिए और तेईस हज़ार चार सौ सतासी जाके मैं तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस पे बंद हो गया, ठीक है ना, इससे नीचे नहीं गया, वो तो ठीक है।
जी हाँ, बिल, बिल्कुल आपने ठीक कहा, बिल्कुल ठीक है। जी जी
और मैंने कहा उसके बाद बहुत तेजी पकड़ सकता है मार्केट, ठीक है ना जी।
जी, पच्चीस हजार पांच सौ तक की तेजी बताई थी आप।
तो थिंकिंग यही थी क्योंकि बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, जिसको हम एस्टीमेट करते हैं और उस एस्टिमेशन के हिसाब से मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ कि भी क्या रहेगा। लेकिन अभी मार्केट में जैसे कॉर्पोरेट के रिजल्ट जो आए,
बिल्कुल ठीक। हम्म।
वो बढ़िया नहीं आए, वीक रह गए। तो उसमें जो तेजी है ना, मतलब वो पकड़ने में नहीं आ रही, क्योंकि लोगों को ट्रस्ट नहीं है, तो वो जब तक नेक्स्ट क्वार्टर इसको ना देखे।
हम्म।
इसका मतलब मंदी थोड़ी सी लंबी बनी रहेगी, पहला फैक्टर।
जी।
एफपीआई सेलिंग को भी हम एब्जॉर्ब कर लेते, है नहीं?
ओके।
लेकिन जब रिटेल इन्वेस्टर बेचने पर आ जाता है तो एक चिंता का विषय बन जाता है। अब ये रिटेल इन्वेस्टर में भी थोड़ा सा पैनिक स्टार्ट हो गया है और ये ही नेक्स्ट वीक में भी बड़ा अनसर्टेन है मार्केट, क्योंकि फंडामेंटल जो हम कहते हैं ना, फंडामेंटल मार्केट तो ऊपर जाना है, दो महीने बाद जाए, तीन महीने बाद जाए, एक महीने बाद जाए, क्योंकि लॉन्ग टर्म इकोनॉमी बहुत स्ट्रोंग है।
हम्म।
ले हैं जो, लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट्स अभी ये सेकंड क्वार्टर के अप टू दी मार्क नहीं है, तो उससे लोगों में थोड़ी घबराहट आ गई है और वो घबराहट कब खत्म होगी, यानी इसके पीछे जैसे मैंने पीछे भी बताया था कि कारण क्या है, गवर्नमेंट है ना, अभी जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट महाराष्ट्र में झारखंड में लगी हुई है, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर वगैरह जो है वो अब इसके बाद स्टार्ट होंगे, तो रिजल्ट जो है ना दिसंबर में थोड़ा सा आएगा बेटर, लेकिन स्टिल जनवरी फरवरी मार्च वुड बी फंटास्टिक।
जी। हम्म।
और दिसंबर में क्योंकि दिवाली का भी फेस्टिव सीजन था, उसकी वजह से भी डिमांड बेटर रही है और तो बाइंग रही है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग जो अब कैपिटल एक्सपेंडिचर जिसे मैं कहता हूँ, वो एकदम तेजी से अब बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ये दिसंबर नवंबर अब के 20 नवंबर के बाद ये आप कह सकते हैं 23 नवंबर के बाद ये कैपिटल एक्सपेंडिचर एकदम स्पीड से बढ़ेगा और दिसंबर में अच्छा बढ़ेगा। तो उससे प्राइवेट कैपिटल एक्सपेंडिचर भी आएगा, तो कॉर्पोरेट्स में थोड़ी सी बेटर उसकी प्रोग्रेस बेटर बनेगी और लेकिन ज़्यादा रिफ्लेक्ट करेगी वो जनवरी फरवरी मार्च में, तो उससे कॉन्फिडेंस इन्वेस्टर को
तो यानी कि आप, आपको लगता है जो थर्ड क्वार्टर के जब रिजल्ट आएंगे जी, तो सुभाष जी इसको मतलब आपको लग रहा है कि थर्ड क्वार्टर के जो रिजल्ट आएंगे
हाँ जी, तो वो थोड़े बेटर होंगे सेकंड के हिसाब से।
हम्म।
हाँ, वो थोड़े उससे बेटर होंगे और fourth quarter should be the excellent.
जी।
तो ये एक अ, इस ये एक कारण बना हुआ था।
ओके।
अच्छा, बाकी जैसे ट्रंप जीता है, इसके पीछे प्लस और माइनस दोनों हैं। ये नहीं है कि ट्रंप जीता है तो हमारी इकोनॉमी एकदम स्ट्रोंग हो जाएगी। ट्रंप जीतने से, क्योंकि जैसे सबसे पहले उसने अपनी जो स्पीचेज में कहा है वो कैसे एक्शन लेगा, उसने स्पीचेज में कहा है कि अमेरिका फर्स्ट, ठीक है, इस प्रोटेक्शनिस्ट ट्रेड पॉलिसी होगी, चाइना के अ, वो अगेंस्ट में होगी, इंडिया के फेवर में होगी, लेकिन अमेरिका फर्स्ट और एच बी वन वीजा जो है उसमें भी प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पे जो आईटी सेक्टर है, जैसे मैंने पहले भी बताया था, तो वहाँ पे बहुत सारी कंपनियाँ यहाँ से लोग ले जाती है और वहाँ सर्विसेज देती है और अच्छा इनकम अर्न करती है। जब वो यहाँ से लोग नहीं जा पाएँगे तो वो दिक्कत होगी। तो इसके कई और तरीके हैं जिस आउटसोर्सिंग बढ़ जाएगा तो वहाँ से कॉन्ट्रैक्ट यहीं पर ही बना के और फिर उसको काम करके देंगे तो आउट वो उसका फॉर्म तरीके निकल जाएँगे। जो मेटल और एल्युमिनियम और ये इनके जो एक्सपोर्ट्स हैं पीछे कम हो गए थे और चाइना में मुझे लगता है कि टैरिफ रेट ज़्यादा बढ़ेगा, इंडिया में कम बढ़ेगा, ये भी एक कारण है, तो उससे भी वो ठीक होगा। डिफरेंशियल हमारा नए नई नई अपॉर्चुनिटी हमें मिलेगी, यानी डॉलर स्ट्रोंग होगा तो उससे क्या होगा कि डॉलर स्ट्रोंग जैसा रुपी अभी वीक हो रहा है, है ना, चालीस पैसा चला गया जो है चौरासी चालीस, तो पहले चौरासी से नीचे नीचे था हमारा, तो जैसे जैसे तो उससे एफपीआई पैसा निकालेंगे और वो वहाँ पे इमर्जिंग मार्केट से भी पैसा निकलेगा और वो पैसा यूएस अमेरिका में इन्वेस्ट होगा।
जी।
तो वहाँ पे जो है बॉन्ड यील्ड वहाँ पे अच्छी रिटर्न देगी, इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा और इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो रेट कट नहीं होंगे, फेड का रेट कट नहीं होगा और फेड का रेट कट नहीं होगा तो वहाँ पे बोरोइंग्स भी महँगी हो जाएगी और उससे बॉन्ड के यील्ड्स भी बढ़ेंगे और पैसा जो है इमर्जिंग मार्केट से निकल के यूएस में जाएगा, अट्रैक्टिव हो जाएगा। तो ये तो एक कारण है, ये उस एंगल से नेगेटिव है। लेकिन पॉजिटिव एंगल क्या है कि यहाँ से हमारा बहुत सारी चीजों में चाइना एंटी चाइना है, प्रोटेक्शनिस्ट है, तो चाइना पे जो टैरिफ बढ़ेगा तो यहाँ की इंडस्ट्री बहुत अट्रैक्टिव हो जाएगी और यहाँ से एक्सपोर्ट यूएस में बढ़ जाएगा। जिस जिस प्रोडक्ट में चाइना में ज्यादा टैरिफ लगेगा, इंडिया में कम लगेगा, तो वहाँ वहाँ नए नए हमारे एक्सपोर्ट बढ़ेंगे और उससे जब उस कंपनियों के शेयर यहाँ बढ़ जाएँगे, एक्सपोर्ट बेटर हो जाएगा और यहाँ पे बहुत सारी एफडीआई उन कंपनियों में आना शुरू होगी, है नहीं, तो दूसरे तरीके निकलेंगे। तो ये एक शेप है जो एग्जिस्टिंग चल रहा है और नए शेप में कन्वर्ट होगा। तो ये एक ट्रांजिशन पीरियड है और अभी जैसे मार्केट के अंदर रिटेल इन्वेस्टर अपनी थोड़ी बहुत सेलिंग हो सकता है करे, तो इससे मार्केट थोड़ा और नीचे जा सकता है। मैं पिछली बार आपको कहा था कि साढ़े तेईस हजार होगा तो मार्केट में एकदम वापस आएगा और पच्चीस हजार का लेवल वापस छू सकता है। लेकिन अभी वो ये था कि भी हम रिटेल इन्वेस्टर और हमारे डीआईआई बड़े स्ट्रोंग रहेंगे और दूसरे तरीके से हमारा मार्केट बेटर हो जाएगा, जो कि शॉर्ट टर्म रहेगा और ये अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म हमारा बेटर है। लेकिन लेकिन यही है कि अभी मार्केट का बिहेवियर को अंडरस्टैंड करना बहुत डिफिकल्ट है।
जी।
अभी मार्केट में मंदी लग रही है थोड़ी सी और लेकिन लॉन्ग टर्म, हाँ, लेकिन लॉन्ग टर्म अगेन ये रेट्स कभी बढ़ेगा मार्केट तो ये रेट्स नहीं मिलेंगे और मार्केट और नीचे जा सकता है, ये जरूर ये है।
मार्केट में मंदी लग रही है।
लेकिन ये लॉन्ग टर्म बायर के लिए ये अट्रैक्टिव रेट्स है, still I will say that.
जी बिल्कुल। सुभाष जी, इसमें एक चीज और बताइए, जैसे आप कह रहे हैं मार्केट और नीचे जा सकता है, तो एक जो बड़ा सपोर्ट 23,300 के आसपास है, तो क्या 23,300 के सपोर्ट को भी तोड़ के और नीचे जा सकता है?
देखो, मैं यदि आपको रेंज दूं तो निफ्टी में तेईस हजार और चौबीस हजार का रेंज मैं आपको दूंगा, है ना जी।
जी। ओके।
तो ये थोड़ा मेरा मैं बैटरी में भी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है।
मतलब
हाँ जी, अभी पाँच दस मिनट तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हाँ, लेकिन यही है हाँ कि कुल मिला के
जी जी ठीक ठीक है। तो तेईस हजार तेईस हजार तक लोवेस्ट जा सकता है अगर 23,300 की भी तोड़ता है तो।
हाँ जी, तेईस हजार तक जा सकता है, चौबीस हजार ऊपर में लगता है। और यदि मैं bank nifty की बात करूं तो bank nifty हमारा पचास हजार एक सौ अस्सी पे क्लोज हुआ था।
जी।
तो bank nifty यदि पहले तो स्ट्रेंथ दिखा रहा था, लेकिन फ्राइडे को उसने वीकनेस दिखा दी, है ना।
जी।
तो वहां पे पचास हजार एक सौ अस्सी से मैं निफ्टी bank nifty का जो रेंज दे रहा हूँ उनचास हजार दो सौ और इक्यावन हजार दो सौ।
जी। अच्छा, तो ये यानी कि ये जो आपने 23,000 से लेके 24,000 की जो रेंज दी है, ये आपने नेक्स्ट वीक की रेंज दे दी है 18 से 22 नवंबर के लिए।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
और bank nifty की जो रेंज आपने दी है 49,200 से लेके 51,000 तक की दे दी है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
49,200 से 51,000।
देखो देखो आपको मैं थोड़ा सा ट्रम्प की वजह से क्या क्या है उसकी जो है डोमेस्टिक ग्रोथ वो करेगा, अपनी लोकल कॉर्पोरेट टैक्स कट करेगा वहां पे, है नी।
जी। जी। जी।
और ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म रहेगा, मतलब वहां पे वो टेरी जो इंपोर्ट होता है उसको रोकेगा और वहां लोकल प्रोडक्शन बढ़ाएगा, लोग वहाँ के लोकल लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, इसलिए एच वन बी वीज़ा कम देगा। डॉलर को स्ट्रेंथ करेगा, डॉलर स्ट्रोंग होगा तो वहाँ पे पैसा वापस आएगा, जो इमर्जिंग मार्केट में गया हुआ है उनकी बॉन्ड के अट्रैक्टिव होंगे, पैसा वापस आएगा।
हम्म।
ठीक है जी।
जी, जी।
तो और डॉलर स्ट्रोंग होने का मतलब ये है कि इंडिया से पैसा निकल जाएगा एफडीआई और एफपीआई से, लेकिन दूसरी तरफ से जो इंडस्ट्री हमारी एक्सपोर्ट करेगी, है नहीं, क्योंकि उसमें फायदा हुआ, वहां पे डॉलर, वहां पे दूसरी एफपीआई आएगी और वो उसमें इन्वेस्ट करेगी।
जी। उससे हमें फायदा हो जाएगा। जी।
तो और शॉर्ट टर्म के बाद, स्टेबिलिटी के बाद बहुत सारी चीजें सेटल हो जाएगी, स्टेबलाइज हो जाएगी, तो वापस हमारा जैसे क्वार्टरली रिजल्ट दिसंबर में, जनवरी में, फरवरी में ये कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ेगा और हमारे डोमेस्टिक रिजल्ट्स बेटर आएंगे, तो वापस से बाइंग आएगी। और जो चाइना के अंदर पैसा लगा था वो भी ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं रहेगा, क्योंकि उनको डबल मार्क पड़ेगी।
डबल मार्क।
हाँ, अमेरिका से भी जो प्रॉब्लम है तो वो भी उनकी एक्सपोर्ट कम होगा, उनका, उनकी कंजम्पशन कम होगी और फिस्कल स्टिमुलस वो बढ़ा भी रहे हैं, लेकिन वो उनकी जो प्रॉपर्टी के रेट्स हैं वो अभी भी नहीं गिरते हुए हैं और डिफ्लेशन टाइप सिचुएशन बनी हुई है चाइना के अंदर।
जी। जी। सु, सु,
तो डिमांड भी वहाँ की प्रॉब्लम है।
जी सुभाष जी, एक चीज और बताइए, जैसे निफ्टी जो है ना अपने हाई लेवल से, टॉप लेवल से जो है ना लगभग 10% से ज्यादा टूट गया है, तो क्या ये मतलब जैसे आपने वैसे तेईस हजार बता ही दिया है कि भाई तेईस हजार का पॉइंट अभी हो सकता है, और आपके हिसाब से भी लग रहा है कि मजबूती फिलहाल नहीं देखने को दिख रही है, मजबूती जो थर्ड क्वार्टर के जो रिजल्ट आएंगे उसके बाद हम बाजार में मजबूती देख सकते हैं, और इन्वेस्टर्स के जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, आपकी बातों से मैं समझ रहा हूं कि ये सही समय है पैसा इसमें अच्छे शेयर्स में लगाने का।
देखिए, निफ्टी हाई छब्बीस हजार दो सौ सत्तर गया था, उससे आज के टाइम में दस परसेंट से ज्यादा टूट चुका है।
जी। जी।
लेकिन इतनी एडवर्सरीज के बावजूद भी दस परसेंट टूटा है, ये बहुत को, कोई ज्यादा नहीं टूटा है मार्केट। और इसी प्रकार bank nifty आठ परसेंट से ज्यादा टूट चुका है, क्योंकि चौवन हजार चार सौ सड़सठ गया था हाई में और पचास हजार एक सौ अस्सी हमारा क्लोज हुआ था, तो आठ, आठ परसेंट से ज्यादा फॉल नहीं है।
जी।
और यदि हम निफ्टी मिड कैप और उसको भी देखें, वो भी दस परसेंट से ज्यादा, दस परसेंट के आसपास ही टूटे हैं, क्योंकि वहां पर भी साठ हजार नौ सौ पच्चीस हाईएस्ट में गया था, जो अब चौवन हजार तैतालीस है निफ्टी मिड कैप।
बिल्कुल ठीक। जी। जी। सुभाष जी, एक चीज और बताएं, हम पिछले चार छह महीने से मैं लगातार ये प्रश्न आपसे पूछ रहा था कि भाई, और आप भी ये बात कहते थे कि भाई मार्केट बहुत एक्सपेंसिव है तो और करेक्शन आएगा क्या, तो जो करेक्शन आने वाली बात थी, तो क्या ये वो समय है जो करेक्शन आया है ये?
हाँ जी।
देखो यही है, एक्सपेंसिव था हमारा मार्केट और ये अभी करेक्शन होके काफ़ी रीजनेबल प्राइस पे हो गया है। लेकिन इससे ज़्यादा करेक्शन आना, वो क्या होता है कि जब वो डिमांड सप्लाई का गेम है, जब when seller are more and buyer वो क्योंकि लिक्विडिटी की फ़र्क पड़ती है, लिक्विडिटी की ज़्यादा लिक्विडिटी की वजह से मार्केट तेज हुआ था, एक्सपेंसिव हुआ था और लिक्विडिटी की शॉर्टेज की वजह से ज़्यादा कम हो रहा है। तो ये दोनों चीज़ें हैं, तो इसलिए जो समझदार इन्वेस्टर है वो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना चाहिए, ये टेम्परेरी है। फंडामेंटल ये लेवल्स हैं जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए सजेस्ट किए जा रहे हैं। हालाँकि टेक्निकल के हिसाब से मैंने आपको तेईस हज़ार तक का लेवल दिया है और bank nifty के अंदर उनचास हज़ार दो सौ का दिया है। आज से अभी और भी नीचे जाएगा और, और जो मार्केट बढ़ेगा ये पुल बैक रैली होगा, फर्दर नीचे आएगा, क्योंकि अभी मार्केट में टेक्निकल के हिसाब से डाउन है, फंडामेंटल के हिसाब से स्ट्रेंथ है, लेकिन मार्केट तो मार्केट है, वो मार्केट जैसे चलेगा वैसे इमीडिएट गेन के लिए तो वही है, अगेन राइज के ऊपर सेल करें और नीचे आए तो बाई कर रहे हैं, है ना, डिप पर बाई करें।
हम्म। स्ट्रेंथ सेल है, राइज ऑन सेल। हम्म, हम्म।
तो ये अभी स्ट्रेटजी यही है, अभी एक वीक की जो स्ट्रेटजी है।
एक वीक की यही है। तो बिल्कुल ठीक है, जो हमारे दर्शक देख रहे हैं वो समझ रहे हैं कि मार्केट में फिलहाल अभी सुभाष जी के विश्लेषण के अनुसार मंदी है, अभी कोई तेजी फिलहाल नहीं दिखाई दे रही।
हाँ।
और जो नेक्स्ट वीक के लिए 18 से 22 नवंबर तक का जो लेवल्स दिए हैं, 23,000 निफ्टी लोवेस्ट और हाईएस्ट उसका 24,000 का, और bank nifty 49,200 से लेके 51,000 के लेवल्स हैं। और जब भी आप मार्केट में निवेश करें, ट्रेड करें, तो आप अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह अवश्य लें, क्योंकि share market जोखिम भरा बाजार है। और इस समय तो खास तौर से जो दर्शक हैं और जो नहीं है, जो दूर से भी तमाशा देख रहे हैं, उनको दिखाई दे रहा है कि भाई इसमें जोखिम फिलहाल कितना हो जाता है कई बार। तो इससे हमेशा बचें और सतर्क रहें। और जिस तरह से एसएमसी का नारा है, मनी वाइज बी वाइज, तो बी वाइज। धन्यवाद सुभाष जी, आपका बहुत बहुत।
और ये जैसे ना ये टेक्निकल चार्ट सारे मंदी की तरफ दिखा रहे हैं, चाहे वो दो सौ सिंपल मूविंग एवरेज के हिसाब से भी वो मंदी दिखा रहा है, और इसी प्रकार आरएसआई भी मंदी दिखा रहा है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स वीआईएक्स 14 के ऊपर है तो वो भी तेजी नहीं दिखा रहा।
जी। जी। इंडेक्स। हम्म।
तो सारे टेक्निकल इंडिकेटर्स मंदी की तरफ जा रहे हैं, तो अभी टेम्परेरी मंदी है,
जी। टेम्परेरी मंदी है, बिल्कुल सुभाष जी। तो आपने जैसा बताया टेम्परेरी मंदी है, तो उसी हिसाब से दर्शक ध्यान रखेंगे। और सुभाष जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों आपका भी धन्यवाद, नमस्ते।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।